Hello traders, welcome back to my channel EquityStar. Traders, आज की इस video में ओनली banknifty और nifty के एनालिसिस हम लोग देखने वाले हैं। कल के video में मैं आप लोगों के लिए फोर बेस्ट stock के एनालिसिस को लाने वाला हूं। तो आज मैं इसमें काफ़ी डीपली एक्सप्लेन करने वाला हूं कि मार्केट का सेंटीमेंट क्या है, लास्ट डे मार्केट किस टाइप से परफॉर्म किया है, क्या मार्केट यहां पे दो दिन कंटिन्यू गिरने के बाद यहां से अप साइड का मोमेंटम कर सकता है या फिर यहां से डाउन साइड को ही कंटिन्यू करेगा। इन सारी चीज़ों को हर एक एक सवाल को मैं यहाँ पे डीपली एक्सप्लेन करूंगा और आप लोग को लॉजिकल समझाऊंगा कि मार्केट कैसे रिएक्ट करता है live मार्केट में और यहाँ पे मार्केट का क्या सेंटीमेंट हो सकता है। आइए टू द पॉइंट चलते हैं। अगर इस चैनल में आप लोग न्यू है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें फॉर लेटेस्ट अपडेट के लिए, और गाइज video पसंद आता है तो video को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पे banknifty को अगर हम देखते हैं तो देखिए प्रीवियस टू डेज से मार्केट में सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा था और आपको यहाँ पे लास्ट डे पैनिक सेलिंग भी देखने को मिला क्योंकि सेलिंग प्रेशर प्रीवियस डे से ही काफ़ी ज़्यादा था। और यहाँ पे क्या हुआ था, एक मेजर सपोर्ट को मार्केट ब्रेकडाउन किया था, तो इसके कारण मार्केट में सेलिंग प्रेशर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा था। दूसरी बात यह है कि मार्केट यहाँ पे देखिए अब थोड़ा बहुत यहाँ पे आने के बाद जो एक लोअर बॉटम लगाया था, जो एग्जैक्टली हमारा जो सपोर्ट था 40,900, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहीं से देखिए मार्केट टू इन्वर्टेड हैमर बनाया। अब मैंने आपको कल ही समझाया था एक बार कि हैमर अगर यहाँ पे मान के चलो कभी-कभी टॉप पे बन जाता तो ये इन्वर्टेड हैमर वाला काम करता है, ठीक है, अब ऐसा भी काम करता है। और यही हैमर अगर इन्वर्टेड हैमर यहाँ बॉटम पे बन जाता है जहाँ पे एग्जैक्टली सपोर्ट लेवल होता है, देखिए यहाँ पे एग्जैक्टली बना हुआ है, ठीक है, एक हैमर बना हुआ, इन्वर्टेड हैमर बना हुआ है और यहीं पे एक डोजी कैंडल बना हुआ है, तो दोनों का इफेक्ट देखिए देखने को मिला है। अब ये यहाँ पर जो काम किया ये हैमर जैसा काम किया है, आपके सामने देखिए ये रिजल्ट है। तो ये सब सारी चीज़ें आपको समझना पड़ेगा। मैं आपको एक ही दिन बताया कि जो चीज़ें किताब में लिखी होती है, जो चीज़ें हम पढ़ते हैं, वैसा ही एग्जैक्टली यहाँ पे आपको चार्ट पे नहीं दिखता है, कुछ ना कुछ डिफरेंट वे में होता है, उसके फंक्शंस को हमको समझना होता है, ऑब्जर्व करना होता है। ये चीज़ें आपको कोई बताएगा नहीं, कोई समझाएगा नहीं, ये आपका खुद का ऑब्जर्वेशन होता है, राइट। तो इस चीज़ को समझने का कोशिश करें। अब यहाँ पे देखिए मार्केट क्या किया है, प्रीवियस टू डे से मार्केट यहाँ पे गिरते आया, मतलब डाउनफॉल आया है। अभी मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर गया है, ठीक है, थोड़ा सा। तो मैंने बोला है कि मार्केट का ट्रेंड अगर डाउन है तो मार्केट हमेशा जिग जैग पैटर्न में इस तरीका से चलता है, है। अब यहाँ पे दो दिन गिरा है तो इतना बड़ा मोमेंटम जो अपसाइड का दिया है, ये एक रिट्रेसमेंट पर्पज से भी हो सकता है, या फिर मार्केट यहाँ पे और ज्यादा रिट्रेस करके इस लेवल तक भी आ सकता है, राइट, इस लेवल तक यानी कि 450 तक भी ऐसे करके आ सकता है और यहीं से रिकवरी का इस तरीका से प्लान कर सकता है। तो हम लोग यहाँ पे ट्रैप नहीं होना है, हम लोग को करना क्या है वो मैं बता रहा हूँ।
सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैं एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ कर लूंगा, जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे मुझे आपके सामने दिख रहा है, ठीक है। ये वाली ट्रेंड लाइन को मैंने ड्रॉ कर लिया। अब इस ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग और ये रेजिस्टेंस 240 के अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग है। देखिए यहाँ पे क्या हो सकता है, market as a normally open हो सकता है और गैप अप भी हो सकता है या फिर गैप डाउन भी हो सकता है। लेकिन गैप अप या गैप डाउन होता है तो जिस रेंज में होगा, जहां जैसे यहाँ पे होता है तो फिर इस लेवल को हम लोग फॉलो करेंगे, यहाँ पे होगा तो इस लेवल को फॉलो करेंगे, राइट। अब हम इसको छोड़ के अगर मान के चलो मार्केट एज ए नॉर्मली यहीं पे ओपन हो जाता है जहां पे क्लोजिंग हुआ है, ठीक है, तो हमको क्या करना है। आप देखा होगा कहीं कहीं सिंगल कैंडल में मार्केट ओपन होने के साथ ही इस लेवल को ऐसे ब्रेकआउट देता है या फिर यहीं पे बहुत बड़ा ऐसे डाउनफॉल हो जाता है, ठीक है। मान के चलते हैं कि मार्केट ओपन हुआ और एक कैंडल ऐसा बनाया जो ग्रीन कैंडल के साथ 240 के ऊपर मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग दे दिया। इस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इस कंडीशन में हमको वेट करना है, क्योंकि ये जो जोन होगा ये जोन नो trading जोन होगा। मैंने आपको ये भी बताया था video में कि नो trading जोन कैसे फाइंड करते, तो आप लोग जरूर देखना। ये नो trading जोन है, यहाँ पे trading बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ना ही बाय करेंगे ना ही सेल करेंगे। हमको वेट करना, वेट किसका करना है, ये जो एरो दिख रहा है इस एरो के सामने अगर मार्केट आता है, इसको ऊपर क्लोजली यहाँ पे काफी स्ट्रोंगली आता है ग्रीन कैंडल के साथ और मार्केट यहाँ पे क्लोज कर देता है, तो इजीली हम लोग यहाँ पे बाय करने के लिए जा सकते हैं। यहाँ पे दो कंडीशन, ट्रेंड लाइन और ये रेजिस्टेंस लाइन दोनों को ब्रेकआउट करके जाएगा तो थोड़ा बहुत मार्केट तो ऊपर जाएगा ही जाएगा। और मार्केट का ट्रेंड देखिए डाउन साइड में है, तो ट्रेंड डाउन साइड में होने के कारण हम लोग क्या करेंगे, क्वांटिटी यहाँ पे बहुत ही कम रखेंगे, क्योंकि अगर मार्केट में भी अगर हमको ट्रैप करता है या फिर यहां से रिवर्सल भी करता है तो हम लोग को एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगे और छोटा सा नुकसान नुकसान हो, राइट। ये सब सारी चीजें समझने की, अगर आप नहीं समझेंगे, जबरदस्ती कुछ भी मार्केट में करेंगे तो मार्केट आपको लॉस दे के ही जाएगा, डेफिनेटली इसको कोई नहीं रोक सकता है। तो डिसिप्लिन सबसे बड़ा चीज यहाँ पे गेम करता है गाइस, और माइंडसेट, ये दोनों चीजें प्रॉपर होनी ही चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा बहुत क्या करेंगे, क्वांटिटी को कम रखेंगे और मार्केट में अगर मान के चलो कि यहां तक आता है मार्केट 700 तक, तो फर्स्ट टारगेट बुक करने का कोशिश करेंगे। अदरवाइज कभी-कभी यहाँ पे कंटिन्यू भी इस तरीका से ग्रीन कैंडल कर देता है, ऐसा अगर करता है तो फिर हम क्या करेंगे, अपने पोजीशन को यहां से ट्रेल कर देंगे, ठीक है, ट्रेल कर देंगे और ट्रेल करके जब तक जहां तक जाता है हम ट्रेल कर सकते हैं। लेकिन मेरा जो मानना है मार्केट का सेंटीमेंट के अकॉर्डिंग अगर मार्केट ब्रेकआउट करता भी है, सबसे पहले तो यहां पे ट्रैप करने का कोशिश करेगा। देखिए मैंने बताया एरो से, यहीं से मार्केट इस तरीका से रिटर्निंग का सोचेगा। अगर नहीं सोचता है तो यहां से भी गाइज प्रॉपर ये जो लेवल है 700, क्योंकि देखिए प्रीवियस डे का भी लास्ट यहां पे मार्केट का क्लोजिंग है, आज भी मार्केट वहीं से प्रीवियस डे मतलब रिएक्ट करके नीचे आया था, तो ये भी लेवल काफी इंपॉर्टेंट है। यहां से भी हो सकता है मार्केट इस तरीका से ट्रैप करने का कोशिश कर सकता है। तो जो प्रोफेशनल trader है वो तो यहां पे क्वांटिटी कम करके उसको जहां भी लगेगा रिवर्स कर रहा है वो एग्जिट कर देगा, और जैसे मार्केट रिवर्सल कंटिन्यू अपने ट्रेंड के डायरेक्शन में करता है तो वो यहीं से सेल कर सकता है, ठीक है।
लेकिन आपको मैं एक क्लियर कट एक चीज बता देना चाहता हूं, अगर मार्केट यहां से ऊपर इस तरीका से जाता है और रिवर्स करता है तो गाइज फिर से हमको इसी लेवल का वेट करना होगा। इस 240 के नीचे एज ए सेफ trader मैं बोल रहा हूं, ठीक है, एज ए सेफ trader इसके नीचे अगर रेड कैंडल के साथ आ जाता है इजीली हम लोग यहाँ पे सेल करेंगे और टारगेट आपके सामने में ये सारे टारगेट दिख रहा होगा, यही सारे टारगेट हम लोग यहाँ पे लेने का कोशिश करेंगे। अब मैं बताता हूं, देखिए मेजर जो यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है, मेजर जो यहाँ पे सपोर्ट लेवल है वो है यहाँ पे 700, 40,700। अगर यहाँ पे रेड ये एरो दिख रहा होगा, ये एरो का मतलब ये है कि नीचे में जो एरो लगाया है इसका मतलब है कि मार्केट का कहीं ना कहीं स्विंग लो जो है वो यहीं पे है। इसको अगर मार्केट ब्रेकडाउन करता है तो मोमेंटम यहां से काफी स्ट्रांगली देखने को मिल सकता है। इसका दूसरा रीजन एक और भी है कि मार्केट का ट्रेंड डाउन है, तो मार्केट के डायरेक्शन में अगर कोई यहां पे स्विंग लो को क्रॉस करता है नीचे तो गाइस मोमेंटम ऑब्वियसली यहां पे बहुत ज्यादा फास्ट होगा। तो ऐसे भी आप सेलिंग साइड में अगर मोमेंटम को देखते हैं तो वहां पे फास्ट ही होता है और प्रॉफिट सबसे ज्यादा सेलिंग साइड में ही बनता है। तो ये रीजन के कारण यहाँ पे क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं या फिर यहाँ पे आता है तो एक मतलब स्मॉल क्वांटिटी से आप ट्राई कर सकते हैं। और मेजर जब यहाँ पे 900 को क्रॉस डाउन करता है यहाँ पे रेगुलर क्वांटिटी ले सकते हैं। यहाँ से ये इंडिकेशन देगा 700 से कि हमारा कंटिन्यू यहाँ पे सेलिंग प्रेशर आ रहा है और मार्केट यहाँ से फोर्सफुली अच्छा मोमेंटम डाउन साइड में दे सकता है, राइट। ये सारी चीजों को हम लोग देखेंगे नेक्स्ट trading सेशन में कैसे मार्केट रिएक्ट करता है, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रॉपर बाय और सेल करेंगे। लेवल ऑलरेडी सारे लेवल दिया हुआ है। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है लेवल से मतलब नहीं होता है, मार्केट के सेंटीमेंट को होता है। यहाँ पे मैंने दे दिया कि ऐसे बाय करना है, कोई भी आया मार्केट में और ये मेरे video को देखा, लेवल देखा, कॉपी किया, चला गया। लेकिन मार्केट का सेंटीमेंट क्या था यहाँ पे देखिए काफी डिफरेंट था जो मैंने समझाया आपको। तो ये सब सारी चीजें समझना जरूरी है, मार्केट के सेंटीमेंट को देखना जरूरी है। अगर इस चीज को आप नहीं देखेंगे तो बार बार आप ट्रैप होंगे, आपको लगेगा कि ये लेवल दिया हुआ लेवल काम ही नहीं करता है। गाइस मार्केट के सिनारियो के अकॉर्डिंग हमको डिसाइड करना होता है, सिर्फ लेवल ही ड्रॉ करना मार्केट में काम बिल्कुल भी नहीं करता। तो ये चीजें आपको समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा और ये चीजें एक दिन में नहीं होती। मैं ये भी बोलता हूँ टाइम लगता है, टाइम लगता है। आप लोग टाइम दो, प्रैक्टिस करो, लॉट्स ऑफ प्रैक्टिस करो, आपके सामने सारे चीज निकल के आएंगे, आप भी इसी तरीका से एग्जैक्टली प्रेडिक्ट कर पाएंगे गाइस। ऐसा कोई मैजिक या लॉजिक नहीं है, बस सब गेम और प्रैक्टिस है। जितना प्रैक्टिस करेंगे वो आपके सामने उतना ही आता जाएगा और आपके लिए सब कुछ ईजी होता चला जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं nifty की बात करता हूं तो यहाँ पे कोई कंडीशन ऐसा नहीं कि nifty और banknifty में चेंजिंग है, दोनों डायरेक्शन दोनों दिन देखिए मार्केट डाउनफॉल आया, मार्केट में अच्छा सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, पैनिक सेलिंग भी यहाँ से देखने को मिला। दूसरी बात है कि मार्केट में जितना रिवर्सल मतलब थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट बोल सकते हैं वो मार्केट किया था banknifty, उतना ही यहाँ पे देखिए nifty भी किया है। तो यहाँ पे एक रेंज रेजिस्टेंस अब जो है मार्केट यहाँ पे स्टे किया हुआ है 970।
कल के अकॉर्डिंग अगर देखते हैं, सबसे पहले यहाँ भी देखिए एक ट्रेंड लाइन आपको मैं ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, ये वाली ट्रेंड लाइन। अभी इस ट्रेंड लाइन को प्रॉपर ब्रेकआउट भी नहीं मिला है, तो कल के कंडीशन में अगर गैप अप या गैप डाउन होता है, सेम एज इट इज जैसा banknifty में बताया, इस लेवल को फॉलो करेंगे। फिर अगर ऐसा नहीं होता है, मे बी यहाँ पे as a normally market open होता है, तो दो कंडीशन सबसे पहले वैलिड होगा। ये वाली ट्रेंड लाइन को मार्केट ब्रेकआउट करेगा, साथ में ये रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट करेगा। ब्रेकआउट करके अगर इस रेंज में आ जाता है तो हम लोग को क्या करना है, वेट करना है। ये नो trading जोन होगा, जैसा समझाया था banknifty में, सेम एज इट इज वैसा ही। और यहाँ पर 18,030 इसके ऊपर निकलता है तो हम लोग यहाँ पे इजीली एक रेगुलर क्वांटिटी ही ले सकते हैं। ऐसा क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ऐसा अगर होगा तो banknifty भी उधर अपने इस लेवल को ब्रेकआउट करके एक मोमेंटम यहाँ पे देना चाहेगा। तो दोनों का डायरेक्शन अगर सेम हो जाता है तो यहाँ पे आपको ये दोनों टारगेट देने के चांसेस काफी ज्यादा हाई हो जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे हम लोग इजीली बाय कर सकते हैं, लेकिन हम लोग को बार बार ये देखना पड़ेगा कि मार्केट का ट्रेंड जो यहाँ पे डाउन है, हो सकता है मार्केट यहाँ पे ट्रैप करने का सोच सकता है, चाहे वो इसी लेवल से हो या फिर यहां पे 100 के पास हो। कोई लेवल के पास अगर थोड़ा बहुत भी मार्केट यहां से रिवर्सल का सोचता है या फिर इंडिकेशन देता है तो हम लोग को अपने बाइंग साइड वाली पोजीशन को जल्दी से कट करना है और यहां पे देखना है कि मार्केट कंटिन्यू करता है या नहीं करता है। अगर डाउन साइड में कंटिन्यू करता है तो फिर हम लोग यहां पे सेल साइड के लिए एक छोटा सा छोटा मतलब जो अपना ट्रेड है ये बना सकते हैं, ठीक है। अगर मार्केट मान के चलो कि ये ऊपर साइड में ब्रेकआउट नहीं देता है, यहीं पे market as a normally open होता है, तो इस जोन में तो कुछ भी हमको नहीं करना है क्योंकि ये एक ट्रैपिंग जोन है, यहां पे बायर्स ट्रैप हो सकते हैं। हमको क्या करना है, 900, 17,900 के नीचे अगर मार्केट आता है तो ये वाली रेड एरो आप लोग को कंप्लीटली दिख रहा होगा कि ये एक सेलिंग प्रेशर को दिखाता है और यहां पे मार्केट का स्विंग लो है। देखिए प्रीवियस काफी डेज का यहाँ पे स्विंग लो है, प्रीवियस डेज ही इसको ब्रेकडाउन किया था लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। तो हम लोग को क्या करना है, जैसे मार्केट इसके नीचे आता है सस्टेन करता है तो श्योरली हम लोग यहां से एक आ, मतलब सेलिंग साइड के लिए जा सकते हैं एक रेगुलर क्वांटिटी से, और यहां से फोर्सफुली आप लोग को सेलिंग साइड में मार्केट को देखने को मिल सकता है। और टारगेट हमारा नीचे का ये दोनों टारगेट रहेगा। इसका रीजन क्या है कि देखिए सेलिंग साइड में मार्केट प्रीवियस टू डेज से आ रहा है, तो यहां पे हमको ये पता है कि मार्केट का ट्रेंड डाउन साइड में है, राइट। ये चीजें कंफर्म हो गया। दूसरी चीज है कि अब जो ये ट्रेंड लाइन आ रहा है ऊपर से, मैं क्लियरली यहां पे दिखाऊं, ये जो ट्रेंड लाइन आ रहा है इसको भी मार्केट इस तरीका से सपोर्ट करते हुए, रिस्पेक्ट करते हुए नीचे ब्रेकडाउन देगा। दूसरा कंडीशन हो गया। तीसरा कंडीशन है कि मार्केट का स्विंग लो जो है ना, दो से तीन दिन प्रीवियस एक वीक का अगर रख ले तो यही वाला है 17,900। और आप सोचो अगर यहां से मार्केट को कोई बायर्स पुश कर रहा है, यहां भी कोई बायर्स पुश कर रहा है अप साइड में, और इसका स्टॉप लॉस अगर यहां पे कटता है तो ये अपने पोजीशन को रिकवर पोजीशन को कवर करने के लिए ये क्या करेगा, अपने पोजीशन को कट करेगा और यहाँ पे ये भी सेलिंग साइड में जाएगा और यहाँ पे कल इंट्राडे के अकॉर्डिंग न्यू सेलर्स आएगा। तो यहाँ से कितना स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर आ सकता है इस चीज से आप अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ पे फोर टू फाइव रीजन मैंने दिया कि सेलिंग प्रेशर क्यों ज्यादा दिख रहा है, राइट। अगर ऐसा कंटिन्यू करता है तो ही हम लोग यहाँ पे सेल करेंगे, मोमेंटम काफी फास्ट देखने को मिल सकता है और टारगेट भी यहाँ पे काफी ह्यूज मिल सकता है, राइट। हो सकता है मार्केट यहाँ पे 17,800 को भी नीचे क्रॉस कर दे। तो गाइज अगर प्रेशर ज्यादा रहेगा तो हम अपने पोजीशन को हमेशा ट्रेल करेंगे और इस चीज को हो सकता है तो आप मेरे फ्री TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन करें, वहां पर भी मैं आपको सारी चीजें गाइड करता रहूंगा। जैसे कि लास्ट डे ही बताया 9:16 और 9:20 एम में मैंने कॉल दे दिया था पुट का और यहीं पे दे दिया था और मैंने लिख भी दिया था कि market whole day down side में रहेगा और रिजल्ट देखिए आपके सामने है। तो इस चीज को मिस मत कीजिए, TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, मेरे साथ trading करना चाहते हैं तो मेरे दिए गए लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करके मेरे प्रीमियम सपोर्ट ग्रुप में आप लाइफ टाइम के लिए जुड़ सकते हैं, वो भी विदाउट एनी चार्ज। आप कोई कॉस्ट पे करने की जरूरत नहीं, सिर्फ अकाउंट ओपन करके आप वहां पे एक दो ट्रेड कर लीजिए और वहां पे आ जाइए, आपको सारे चीजें वहां पे सब कुछ फ्री में मिलता रहेगा, वो भी लाइफ टाइम। तो गाइज वहां पे बेनिफिट ये है कि एक learning प्लस earning दोनों वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट हो जाती है, तो जिसमें आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। और साथ में ये एक लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर है गाइस, तो इसको आप लोग जितना जल्दी कर सकते हैं उतनी बेनिफिटेबल है। बाद में अगर क्लोज हो जाता है तो फिर इसमें कोई रिक्वेस्ट नहीं चलेगा। तो गाइस ये video पसंद आया तो video को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और इसी टाइप के मोर कंटेंट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for your love and support.